Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ जो लोग tradetron पे मेरी स्ट्रैटेजी को सब्सक्राइब किए हैं, और जो लोग अभी नहीं किए हैं या करने वाले हैं वो लोग भी इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ताकि आप मेरी स्ट्रैटेजी को सब्सक्राइब करने से पहले एक बार सोच लें, समझ लें, उसके बाद ही मेरी स्ट्रैटेजी को आप सब्सक्राइब करिए। आज क्या हुआ था बैंक निफ्टी में कि बैंक निफ्टी जब ट्रेड कर रही थी इस वाले पॉइंट के आसपास, जो कि 33,700 का पॉइंट था, ठीक है, 33,700 के आसपास जब बैंक निफ्टी यहाँ पर ट्रेड कर रही थी, उसके आसपास मैंने टेलीग्राम पर एक मैसेज किया था, उससे पहले मैसेज किया था मैंने सुबह में ही कि बैंक निफ्टी से संभल कर रहिएगा आज के दिन, क्योंकि बैंक निफ्टी जब ऊपर की तरफ भागेगी तो निकलना मुश्किल हो जाएगा। और काफ़ी दिनों के बाद मुझे लग रहा है कि कई महीनों के बाद मैंने ऐसा देखा कि मात्र एक 5 मिनट की कैंडल 500 पॉइंट की मूवमेंट किया। अगर हम लोग इस वाली कैंडल का लो और हाई देखते हैं तो एक ही कैंडल में 500 पॉइंट की मूवमेंट हुई थी, ये वाली 5 मिनट की कैंडल। इस कैंडल का अगर हम लोग ओपनिंग देखते हैं तो था इसका ओपनिंग 33,770 पे, इसने अपना लो बनाया था 33,764 का और इसने अपना हाई बनाया था 34,266। तो इसका लो था 33,764, हाई था 34,266। तो 300 पॉइंट यहाँ और 200 पॉइंट ऊपर, लगभग 500 पॉइंट की मूवमेंट हमें बैंक निफ्टी में वन वे साइड देखने को मिला और मात्र एक ही कैंडल में किसी को निकलने का मौका नहीं मिला। तो हमारा क्या हुआ था कि हमने बाई किया हुआ था पुट ऑप्शन, हमारा tradetron में जो ऑर्डर लगा हुआ था वो पुट ऑप्शन लगा हुआ था, जो कि 33,800 के पुट ऑप्शन थी। तो इसमें कई सारे लोगों को प्रॉफिट हुआ, कई सारे लोगों को लॉस हुआ और कई सारे लोगों को बड़ा लॉस हुआ। तो वो रीज़न ऐसा क्यों हुआ इस वीडियो में आपको मैं क्लियर बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आगे से आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ना तो आप मुझे फ़ोन करेंगे ना तो आप मुझे WhatsApp करके बार बार पूछेंगे कि ऐसा क्यों हुआ। तो बात क्या होती है कि जब हम लोग एल्गो में एंट्री करते हैं ना, तो कभी कभी क्या होता है कि आपका भी ऑर्डर जो एसएल होता है ना वो बाउंस कर जाता है, एक्टिव नहीं होता है। आप लोग अगर रेगुलर ट्रेडिंग करते होंगे तो आपको देखने को मिलता होगा कि जो आपने एसएल लगाया है उस प्राइस को मार्केट जब ज़्यादा फास्ट मूवमेंट होती है अप साइड में या डाउन साइड में, तो आपका एसएल नहीं लगता है, वो फास्ट मूवमेंट की वजह से जंप कर जाता है। वैसा ही आज हमारे केस में हुआ। तो पहले क्या हुआ था कि जब हमने यहाँ पर पुट बाई किया था तो बैंक निफ्टी ने लो बनाया था 33,660 का, उसी टाइम पे हमारा काफ़ी सारे लोगों का टारगेट हिट हुआ है। मैं यहाँ पर 3 अकाउंट बताऊंगा जो मेरे ही रूममेट्स हैं, ये मेरे तीनों फ्रेंड हैं और तीनों लोगों में से एक आदमी का टारगेट हिट हुआ और एक आदमी का एसएल लगा, जो मैंने एसएल एग्जैक्ट लगाया था वही एसएल उनका लग गया। और एक भाई का क्या हुआ कि एसएल लगा नहीं, उनको बड़ा लॉस हुआ और उसको मैंने मैनुअली कट किया। तो तीनों एग्जाम्पल मेरे ही पास हैं मेरी tradetron की स्ट्रैटेजी को, तो ये तीनों ही मेरे ही घर में आज हुआ, बाकी सारे लोगों को भी हुआ होगा, मुझे बहुत सारे मैसेज आए थे, लेकिन प्रॉफिट, लॉस और बड़ा लॉस मैं तीनों दिखाऊंगा। तो इस स्ट्रैटेजी में देखिए, जब यहाँ पर मार्केट नीचे आई थी इस वाले पॉइंट पे, तो उस टाइम पे हमारे पुट का टारगेट हिट हो चुका था। तो वो क्यों हुआ था, बाकी लोगों का टारगेट क्यों नहीं हिट हुआ, तो चलिए मैं आप लोग को बता देता हूँ कि ऐसा होता क्यों है कि किसी का कभी कभी हम लोग देखते हैं कि ऐसा लग जाता है, किसी का टारगेट हिट हो जाता है, ऐसा बहुत टाइम होता है कभी कभी, क्योंकि दो चार लोगों का ऐसा लग जाता है, बाकी सारे लोगों का टारगेट हिट हो जाता है। वो ऐसा इसलिए होता है कि मान लीजिए कि 500 रुपये का मैंने कोई ऑप्शन बाइंग किया, ठीक है, और मैंने लगा दिया उसमें 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस, ठीक है, मतलब 450 रुपये का मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया। अब उसमें क्या होता है कि मार्केट जब फास्ट मूवमेंट करती है या कोई ऑप्शन, तो जो मैंने 500 रुपये पे बाई ऑर्डर लगाया है तो वो कुछ लोगों का 500 रुपये पे बाई होगा, कुछ लोगों का 505 रुपये पे होगा और कुछ लोगों का 510 रुपये पे लगेगा ऑर्डर। तो उसमें क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि वो ऑप्शन नीचे गिरता है 460 रुपये तक आता है, ठीक है, और मैंने स्टॉप लॉस लगाया है 450 रुपये का, तो जिनका 510 रुपये पे बाई हुआ रहेगा उनका एसएल हिट हो जाएगा 50 पॉइंट का, क्योंकि वो ऑप्शन 460 रुपये आया तो उनका 510 रुपये में से 50 पॉइंट अगर माइनस करेंगे तो 460 रुपये आता है, तो उनका एसएल लग जाता है। और जो लोगों का 505 रुपये पे एंट्री हुआ रहता है उनका एसएल हो गया 455 रुपये, और जो लोगों का 500 रुपये पे बाई होता है उनका एसएल ऑलरेडी होता है 450 रुपये। तो क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि वो ऑप्शन 455 रुपये पे आया तो 505 वाले का एसएल हिट हो जाएगा, ठीक है। ये तो रहा है एसएल की बात कि अगर मैंने कोई ऑप्शन बाई किया 500 रुपये पे tradetron की मदद से, तो उसमें अगर मैंने 50 पॉइंट का एसएल लगाया तो जिसका एंट्री हुआ रहेगा 505 पे उसका एसएल हो जाएगा 455 रुपये, जिसका एंट्री हुआ है 510 रुपये पे उसका एसएल हो जाएगा 460 रुपये पे, लेकिन जिसका एंट्री हुआ रहेगा एग्जैक्ट 500 पे ही उनका एसएल हो जाएगा 450 रुपये। तो अगर वो ऑप्शन 453 रुपये तक आता है और वहाँ से फिर ऊपर चला जाता है तो जो 505 रुपये वाली की एंट्री है उसका भी एसएल लग जाएगा और जो 510 रुपये वाली की एंट्री है उसका भी एसएल लग जाएगा, लेकिन जिसका 500 रुपये पे एंट्री रहेगा उसका एसएल बच जाएगा क्योंकि वो ऑप्शन 453-52 से ऊपर चला गया। तो इसकी वजह से ऐसा होता है कि कभी कभी दो चार लोगों का लॉस हो जाता है लेकिन बाकी सारे लोगों का प्रॉफिट हो जाता है। तो आशा करता हूं कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया कि किसी को प्रॉफिट किसी का लॉस क्यों होता है। क्योंकि अगर आप ही अभी देखिए, आपके कोई 2-3 फ्रेंड हैं जो आप लोगों ने सब्सक्राइब किया है, उसमें कुछ लोगों को कभी कभी प्रॉफिट होता है, कुछ लोगों को एक आध लोगों को लॉस हो जाता है, ये आप जानते ही होंगे। अगर आप दो लोग करते हैं तो किसी किसी दिन दोनों लोगों का प्रॉफिट हो जाता होगा, किसी दिन एक आदमी का प्रॉफिट होता होगा, किसी दिन एक आदमी का लॉस होता होगा। तो ये हो गया हमारा एंट्री और एग्जिट का फार्मूला कि आपको कैसे लॉस हो जाता है, कि आपके फ्रेंड को प्रॉफिट होता है और आपको लॉस हो जाता है, या फिर आपको प्रॉफिट होता है आपके फ्रेंड को लॉस हो जाता है। तो ये नियम आप बिल्कुल समझ लीजिए, मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई कन्फ्यूज़न होनी चाहिए। और आप लोग अब नेक्स्ट टाइम से मुझे व्हाट्सअप करके नहीं पूछेंगे कि उनका प्रॉफिट हुआ मेरा लॉस क्यों हुआ। दूसरी बात ये कि आज एसएल नहीं लगा कुछ लोगों का, वो इसलिए था कि यहाँ पर 500 पॉइंट की ही एक ही कैंडल हुई, तो मात्र 5 मिनट की कैंडल 500 पॉइंट का मूवमेंट दिखा दिया, किसी को निकलने का मौका नहीं मिला। काफ़ी सारा को लोगों का एसएल भी नहीं लगा, तो और काफ़ी सारे लोगों का एसएल लगा भी तो उसमें थोड़ा सा बड़ा एसएल लगा tradetron में। तो यहाँ पर मैं देखिए किसी का अकाउंट एक ओपन किया हूँ, हम लोग देखते हैं अवधेश तिवारी का। यहाँ पर देखिए इनका एसएल जो लगा था वो लगा था 2800 रुपये का, काफ़ी बड़ा एसएल है। और इसको हम लोग अगर पकड़ेंगे प्राइस के हिसाब से तो लगभग 110 रुपये के आसपास का इनका एसएल निकल के आ रहा है, 110 से 12 रुपये का, क्योंकि इनका एसएल लगा नहीं है। और हमने जो एसएल लगाया है वो लगभग 70 टू 80 पॉइंट का एसएल लगा रख के रखता हूँ मैं कि अगर लॉस होगा हमारा तो 70 से 80 पॉइंट का होगा और अगर प्रॉफिट होगा तो हमारा 1000 से 1500 के बीच में। क्योंकि एग्जिट जब हम लोग करते हैं, मान लीजिए कोई ऑप्शन हमने बाई किया 500 रुपये में, उसका टारगेट मैंने लगाया है 550 रुपये का, तो जब एग्जिट करने जाता है tradetron तो फास्ट मूवमेंट उसी फ्लो में जाता है ऑप्शन ऊपर, तो किसी का एग्जिट होता है 550 रुपये में, किसी का एग्जिट होता है 555 रुपये में, किसी का एग्जिट होता है 570 में और किसी का एग्जिट होता है 560 रुपये में। जबकि मैंने एग्जिट ऑर्डर लगाया है 550 का ही, लेकिन ऑप्शन जब तेज़ी से भागता है ना ऊपर की तरफ तो सबका एग्जिट एक ही रेट पे नहीं होता है। अब आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा कि किसी को जब आप टेलीग्राम पर मैसेज देखते हैं प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट, तो उसमें भी काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर मेरा 1200 का प्रॉफिट हुआ, वहाँ पर एक आदमी का 1500 रुपये का प्रॉफिट हो गया, ऐसा क्यों? या फिर मेरा 1000 का प्रॉफिट हुआ, किसी आदमी को 1800 का प्रॉफिट हुआ, मेरे फ्रेंड को 1200 का हुआ, मुझे 1500 का, ऐसे क्यों? तो मुझे लगता है कि ये कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह से कभी किसी का अगर 100 लोग हैं ट्रेड डाल रहे हैं, अभी तो ऑलरेडी 112 लोग हो चुके हैं हमारी स्ट्रेटजी को सब्सक्राइब कर चुके हैं, तो इसमें क्या होगा कि 112 लोग अगर काम कर रहे हैं तो उसमें से 105 107 लोगों का टारगेट हिट हो जाएगा और 5-6 लोगों का एसएल भी लग सकता है। तो आप लोग ये मत क्वेरी करिए कि सर सबको प्रॉफिट हो गया मुझे लॉस क्यों हो गया, तो वो 2 4 5 में आप हैं, ठीक है। और कुछ लोग बोलते हैं कि सर उनको 1200 का प्रॉफिट हुआ मुझे 1000 का क्यों हुआ, तो वो कॉन्सेप्ट भी आप समझ गए। अब आई तीसरी बात, तो देखिए ये मेरे रूममेट हैं, इनका लॉस हुआ 2800 रुपये का क्योंकि इनका एसएल लगा नहीं, हमें मैनुअली क्लिक करना पड़ा। ऐसा कभी कभी होता है, मैं खुद बोल रहा हूँ कि आप खुद अगर बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो मैं काफ़ी महीनों बाद ऐसा देखा हूँ कि मात्र 5 मिनट की एक ही कैंडल एक ही वे में सीधा 500 रुपये की मूवमेंट दिखा दिया और हमारा खुद ऐसा लीट हो गया। मैंने अपना स्क्रीनशॉट भी टेलीग्राम पर डाला था कि आज मुझे लगभग 8200 के आसपास का लॉस हुआ है बैंक निफ्टी ऑप्शन सेलिंग में। ये रहा हमारा पहला अकाउंट जिसमें 2800 रुपये के आसपास का लॉस हुआ है। दूसरा Acount हमारा है उसको मैं आप लोग को दिखाता हूँ। और ये हमारे दूसरे फ्रेंड हैं, इनका देखिए लॉस हुआ है 1703 रुपये का। इनका जो एग्जैक्ट ऐसा लगाया था मैंने वहीं पर निकले हैं, क्योंकि मैंने इस स्ट्रैटेजी में मैक्सिमम लॉस लगाया है आप लोगों को 1700 से 1800 रुपये का। तो किसी का इसमें 1600 भी लॉस हो सकता है और किसी का इसमें 1800 लगाया हूँ तो 1900 भी लॉस हो सकता है, क्योंकि एग्जिट करते करते अगर वो फ्लो में रहता है तो 2-4 पॉइंट ऊपर नीचे एग्जिट हो जाता है। तो आप लोग ऐसा भी मत पूछिए कि सर उनको 1700 का लॉस हुआ, मुझे 1850 का क्यों हुआ। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट भी आप समझ सकते हैं, क्योंकि जब गाड़ी फुल स्पीड में रहती है 120 की स्पीड में, तो अगर उस टाइम पे कोई बंदा ब्रेक मारता है गाड़ी को तो वो 2-4 फीट या 2-4 मीटर आगे जा सकता है, क्योंकि वो फ्लो में रहता है, एक ही स्पीड में रहता है और काफ़ी तेज़ी से वो स्पीड में रहता है, इसलिए ऐसा होता है। तो यहाँ पर देखिए इनका एसएल जो था वो क्लियर कट लग चुका है, 1703 रुपये का इनको एग्जैक्ट लॉस हुआ है। तो इनका एसएल सही जगह पे कटा हुआ है। अब हम लोग आपको दिखाएंगे तीसरा वाला स्टॉक कि तीसरे वाले स्टॉक में प्रॉफिट कैसे आया है। देखिए दोस्तों, ये हमारे तीसरे फ्रेंड हैं, इनका देखिए प्रॉफिट हुआ था। जब क्या हुआ था कि बैंक निफ्टी नीचे आई थी तो इनकी एंट्री जो थी वो सही जगह पे हुई थी। काफ़ी सारे लोगों की एंट्री थोड़ा सा 5-10 पॉइंट ऊपर हुई थी, इसलिए उनका टारगेट हिट नहीं हुआ था, तो वो एग्जिट नहीं कर पाया tradetron. और इनका एग्जिट देखिए, और इनका एंट्री सही पॉइंट पे हुआ था। अगर हम लोग इनका बाई और सेल का रेट बताएं तो इनका जो बाई हुआ था ऑप्शन 479 पे हुआ था और इनका जो एग्जिट था वो 526 पे हुआ था। तो इनका यहाँ पर प्रॉफिट हुआ। तो अब आप लोग समझ गए होंगे कि ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि जब एंट्री सही पॉइंट पे होती है और एग्जिट उनका भी सही पॉइंट पे होता है जो मैं टारगेट लगाया हूँ। लेकिन जिनका एंट्री होता है, मान लीजिए कि इनका एंट्री हुआ है 480 पे, मैंने टारगेट लगा दिया 500 रुपये का एग्जाम्पल के लिए, तो अगर इनका 480 पे एंट्री करेक्ट हुआ है और एग्जिट मैंने लगाया था 500 पे, तो अगर रेट 500 भी गया ना तो इनका टारगेट हिट हो गया। लेकिन किसी का जिनका 485 पे एंट्री हुआ है, अगर वो प्राइस 500 रुपये गया, 500 मैंने टारगेट लगा रखा है और उनका प्राइस 500 गया फिर नीचे आ गया, तो उनका टारगेट नहीं हिट होगा, क्योंकि उनकी एंट्री 485 पे हुई है, तो उनका जो टारगेट होगा वो 505 रुपये पे होगा। इस वजह से उनका एग्जिट नहीं होगा और फिर नीचे गिरेगा तो उनका एसएल भी लग जाएगा। तो ऐसा कुछ कुछ लोगों का होता है, तो आप लोग इसको माइंड मत करिएगा। उसके बावजूद भी मैंने आप लोग को बताया था कि ये 25,000 रुपये के साथ अगर आप हमारे साथ काम करना चाहते हैं तो ये 25,000 का पूरा अगर आप रिस्क ले सकते हैं तभी आप मेरे साथ में काम करिए। ये मैंने फर्स्ट वीडियो में ही बताया था और ऐसा होता नहीं है मैक्सिमम। और मुझे लगता है कि आप स्टॉक मार्केट में काम करते हैं तो इतना तो समझ सकते हैं कि जो मैं किसी के साथ पैसे लगाकर अगर ट्रेड करना चाहता हूं तो फुल्ली रिस्क है, तभी आप किसी और के साथ या मेरे साथ किसी के भी साथ अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप अपनी कैपिटल को वहां पर रिस्क लेकर ही काम करिए। अगर रिस्क नहीं ले सकते तो आप स्टॉक मार्केट में काम नहीं कर सकते। तो यही मेरा रीज़न था इस वीडियो को बनाने का कि काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि सर मेरा एसएल हिट क्यों हुआ, काफ़ी सारे लोगों को प्रॉफिट क्यों हुआ। जिनको प्रॉफिट हुआ उनको तो मज़ा आ रहा होगा आज, लेकिन जिनको लॉस हुआ उनको जलन हो रही होगी कि उनको प्रॉफिट हुआ मुझे लॉस कैसे हो गया। तो यही रीज़न था आप लोग को अगर अभी अभी नहीं समझ में आया तो इस वीडियो को फिर से देखिए, दोबारा देखिए, तिबारा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा पूरा कॉन्सेप्ट कि किसी को प्रॉफिट या फिर किसी को लॉस क्यों हुआ है। ठीक है, आज 500 पॉइंट की एक ही 5 मिनट की कैंडल बनी, उस वजह से लोगों का एसएल नहीं लग पाया किसी किसी का, तो 1800 की जगह पे किसी का 2000 का लॉस हो गया, किसी का 3000 तक का लॉस हो गया है। ठीक है, तो अगर आपको अच्छा लगता है ये स्ट्रेटजी तो आप इसको कंटिन्यू रखिए। जो लोग जुड़ना चाहते हैं अभी वो लोग भी सोच समझ के जुड़े हमारे साथ, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी फिक्स नहीं है स्टॉक मार्केट में। लेकिन अभी भी जो लोग जुड़ना चाहते हैं हमारी स्ट्रैटेजी के थ्रू, वो लोग सोच समझ के जुड़िए। मुझे क्या हुआ था इस स्ट्रैटेजी में आज के दिन, चलिए अब मैं वो बताता हूँ आप लोग को। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बैंक निफ्टी, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर tradetron का वेबसाइट मैंने खोल लिया है और यहाँ पर intraday player option buying by Yadav ji लिख कर आ रहा है। और यहाँ पर अभी तक मुझे 8 ट्रेडिंग डेज हो चुके हैं, 8 दिन ट्रेड लग चुका है और 8 दिन में अभी तक 7010 रुपये का प्रॉफिट यहाँ पर शो हो रहा है। पहले दिन हमें प्रॉफिट हुआ था 1800 रुपये का, दूसरे दिन हमें प्रॉफिट हुआ था 1300 रुपये का, उसके बाद तीसरे दिन हमारा जो प्रॉफिट था वो 1216 रुपये का था, चौथे दिन जो हमारा लॉस था वो 2100 रुपये का था, उसके बाद पाँचवें दिन जो हमारा प्रॉफिट था 1300 रुपये का था, छठे दिन जो हमारा प्रॉफिट था वो भी 1300 रुपये का था, सातवें दिन जो हमारा प्रॉफिट था वो 1045 रुपये का था और आज का जो हमारा प्रॉफिट थे वो 1091 रुपये का है। तो टोटल 8 दिन मैंने ट्रेड कर चुके हैं और यहाँ पर लगभग 8 दिन में मुझे आज भी 7000 रुपये तक का प्रॉफिट शो कर रहा है बैंक निफ्टी ऑप्शन बाइंग वाली स्ट्रैटेजी में। कैपिटल आपकी मात्रा होगी 25,000 यूज। आप चाहें तो tradetron पर जाकर अपनी आईडी बनाकर मेरी स्ट्रैटेजी को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। tradetron पे आपको जाना है, वहाँ पर स्ट्रैटेजी पर क्लिक करना है, फिर मार्केट प्लेस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप नाम टाइप करेंगे intraday player ऑप्शन बाइंग, तो मेरी स्ट्रैटेजी आ जाएगी, वहाँ पर आपको सब्सक्राइब कर लेना है। उससे क्या होगा कि आपके अकाउंट में डायरेक्ट मैं यहाँ से ट्रेड करूँगा बैंक निफ्टी ऑप्शन का। लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि कभी किसी को प्रॉफिट या कभी किसी को लॉस क्यों होता है, वो वीडियो में मैंने क्लियर बता दिया है। तो I hope दोस्तों कि आपकी जो सारी क्वेश्चन थी, सारी प्रॉब्लम थी, जितने मुझे WhatsApp पे आए थे 40 से 50 मैसेज कि मेरे फ्रेंड को 1000 का प्रॉफिट हुआ मुझे 1200 का क्यों, या फिर मेरे फ्रेंड को 1500 का लॉस हुआ मुझे 1000 का प्रॉफिट क्यों, तो वो सब मैंने इस वीडियो में बता दिया है। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आगे से आप लोग मुझे WhatsApp करके नहीं पूछ सकते कि ऐसा क्यों हुआ। जिनको नहीं समझ में आया वो इस वीडियो को आप वॉच कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप भी हमारे सपोर्ट ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अकाउंट ओपनिंग का लिंक दिया गया है। उस लिंक के द्वारा अगर आप अपना अकाउंट ओपन करते हैं हमारे अंडर में, तो मैं आपको अपने सपोर्ट ग्रुप में जोड़ता हूं, जहां पर मैं आपको बैंक निफ्टी ऑप्शन सेलिंग की कॉल बिल्कुल फ्री में देता हूं, ऑप्शन बाइंग की भी कॉल बिल्कुल फ्री में देता हूं, उसके कोई भी चार्जेस नहीं है। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसा नॉलेजफुल वीडियो हमेशा आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।